पर्णाजिले में वेश्रिक महामारी के चलते पिछले छे महा से बंद परसिद आस्था का इस्थलमा कहली मंदिर कल सोमवार को दर्शन के लिए परसासन की मौजुद्गी में खोल दिया गया है इसके पूर्वे एजडेम अभी सेक्सी अपनी टीम सहीद गंडमाने नागरी कों पत्रकारों की उपस्थिते में बैठग आयुजित की गई जिसमें नौरात्री में आने वाले सरदालूं के लिए नेमा वली तय की गई बैठग में एजडेम ने बताया कि सरदालूं को बिना मास्क के मंदिर के अंदर प्रवेस नहीं मिलेगा नेमा नुसार सोसल लिसेंसिंग के पालन के साथ साथ सरदी जुकाम एवं बुखार से पिडित व्यक्ती मंदिर के अंदर नहीं जा सकेंगे पन्ना से चरणजित बंजारा की रिपोर्ट जैसे की सभी को पता है नवरात्री का तेवार आ रहा है और नवरात्री के तेवार के लिए 12144 का इंदरकत नवीन प्रावधान किये गया है और इस विशार में सभी को अवगत करा रहा है साथ ही साथ जो देवी जी की प्रती में स्थाबित करना चाहते हैं और उसके लिए अनुवाधा के दंडादी का रही का रहा है अब देख रहे हैं हमारा चैनल एस डेवी 24 न्यूज्ज जो हमारे शेत्रंत्र गत्त हैं किस प्रकार से इनको खोला जाएगा उसके दिशानर्देशों के संब्द में सभी को अवगत करा रहा है अभी मंदर खोला नहीं जा रहा है मंदर खोला गया है और नए दिशानर्देशों के साथ खोला गया है उसकी को सभी को अवगत कराएगा हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिलकुल भी ना भूले